जय माता दी। राधे राधे दोस्तों, कैसे हैं आप सब? दोस्तों, नवरात्र के आठवें दिन यानी कि दुर्गा अष्टमी के दिन माँ आदि शक्ति दुर्गा के महागौरी स्वरूप का पूजन किया जाता है। मार्कंडेय पुराण के अनुसार शुंभ निशुंभ से पराजित होकर देवतागण गंगा के तट पर जिस देवी की प्रार्थना कर रहे थे वह महागौरी हैं। देवी महागौरी के अंश से ही कौशिकी का जन्म हुआ, जिसने शुंभ निशुंभ के प्रकोप से देवताओं को मुक्त कराया। यह देवी गौरी भगवान शिव की पत्नी है। इन्हीं की पूजा शिवा और शांभवी के नाम से भी की जाती है। माँ महागौरी का रंग अत्यंत गोरा है। इनकी उम्र आठ वर्ष बताई गई है। देवी महागौरी के सभी आभूषण और वस्त्र सफेद रंग के हैं, इसलिए उन्हें श्वेतांबर धरा भी कहा जाता है। इनकी चार भुजाएं हैं। माँ के ऊपर वाले दाहिने हाथ में अभय मुद्रा है, नीचे वाले हाथ में त्रिशूल है, माँ के ऊपर वाले बाएं हाथ में डमरू है और नीचे वाले हाथ में वर मुद्रा है। माँ का वाहन वृषभ है, इसलिए इन्हें वृषारूढ़ा भी कहा जाता है। माँ महागौरी सिंह की सवारी भी करती हैं। माँ दुर्गा के आठवें रूप महागौरी का पूजन करने से ग्रह दोष दूर होते हैं। विधि पूर्वक उनका स्मरण और पूजन करने से व्यापार, दाम्पत्य जीवन, सुख समृद्धि, धन आदि में वृद्धि होती है। ऐसे लोग जो अभिनय, गायन, नृत्य आदि के क्षेत्र में हैं, उन्हें देवी की पूजा से विशेष सफलता मिलती है। यह माना जाता है कि माँ महागौरी की पूजा से त्वचा संबंधी रोगों का भी निवारण होता है। दोस्तों, इस बार दुर्गा अष्टमी का महापर्व बुधवार के दिन है। बुधवार के दिन दुर्गा अष्टमी होने से इसका महत्व और ज्यादा बढ़ गया है, क्योंकि बुधवार का दिन भगवान श्री गणेश को समर्पित है। भगवान श्री गणेश महागौरी माँ के पुत्र हैं। ऐसे में बुधवार के दिन दुर्गा अष्टमी होने से बहुत ही शुभ संयोग बन रहा है। इस दिन माता रानी के साथ साथ भगवान श्री गणेश का पूजन भी अवश्य ही करना चाहिए। ऐसा करने से माँ के साथ साथ गणपति जी का भी आशीर्वाद प्राप्त होता है और सभी विघ्न बाधाओं से मुक्ति मिलती है। इस दिन जो भी पूजा या उपाय किए जाते हैं वह बहुत ही जल्दी शुभ फल प्रदान करने वाले होते हैं। दोस्तों, नवरात्र में हर दिन माँ दुर्गा के अलग-अलग स्वरूपों का पूजन किया जाता है, लेकिन नवरात्र की अष्टमी और नवमी के दिन माँ दुर्गा के समस्त नौ रूपों का पूजन अवश्य ही करना चाहिए। ऐसा करने से नव दुर्गा माँ की असीम कृपा प्राप्त होती है। आज के इस वीडियो में हम आपको भगवान श्री गणेश, माँ गौरी और नवदुर्गा माँ को प्रसन्न करने वाला एक बहुत ही आसान और असरकारक उपाय बताने जा रहे हैं। यह उपाय आपको बस थोड़े से चावलों से करना है। इस उपाय को करने से भगवान श्री गणेश नवदुर्गा माँ की कृपा से बिगड़े काम बनने लगते हैं। समस्या चाहे धन संबंधी हो या व्यापार संबंधी या घर परिवार से संबंधित कोई भी समस्या हो, सभी समस्या भगवान श्री गणेश माता रानी की कृपा से जल्द ही दूर हो जाती हैं। दोस्तों, दुर्गा अष्टमी पर रात्रि में माँ की पूजा करने का विधान है, इसलिए यह उपाय भी आप दुर्गा अष्टमी की रात्रि को करें। हैं। उपाय करने के लिए स्नान करके स्वच्छ लाल रंग के वस्त्र धारण करें। इसके बाद आप थोड़े से पवित्र चावल लें। पवित्र चावल साबुत चावलों को कहा जाता है, जिन्हें अक्षत भी कहते हैं। साबुत चावलों को पूर्णता और पवित्रता का प्रतीक माना जाता है। हमारी श्रद्धा और भक्ति खंडित ना हो और सदैव बढ़ती जाए, इसलिए पूजा में साबुत चावलों का इस्तेमाल किया जाता है। चावलों को देवताओं का भोग भी माना जाता है। उपाय करने के लिए आप साबुत कच्चे साफ चावल लें। इन चावलों को आप पानी से धोकर साफ कर लें। अब इनमें आप एक चुटकी पिसी हुई हल्दी मिला दें। इसके बाद अपने मंदिर के सामने आसन बिछाकर बैठ जाएं। भगवान श्री गणेश माता रानी के सामने एक शुद्ध घी का दिया जलाएं और एक सुगंधित धूपबत्ती जलाएं। अब भगवान श्री गणेश माता रानी को हल्दी और कुमकुम से तिलक करें। इसके बाद पुष्प अर्पित करें और फल मिष्ठान का भोग लगाएं। अब भगवान श्री गणेश और माता रानी के सामने एक आप खाली पात्र रखें। इसके बाद अपने दाहिने यानी कि राइट हैंड में थोड़े से चावल लें। फिर इस मंत्र का जाप करते हुए पहले आप भगवान श्री गणेश को चावल अर्पित करें। मंत्र है इदम अक्षतम ओम गण गणपते नमः। मंत्र है इदम अक्षतम ओम गण गणपते नमः। इस मंत्र का जाप करते हुए आपको एक बार गणेश जी को चावल अर्पित करने हैं। फिर दूसरी बार आप हाथ में चावल लें, फिर से इसी मंत्र का जाप करते हुए भगवान श्री गणेश को चावल अर्पित करें। इस तरह से आपको तीन बार भगवान श्री गणेश को चावल अर्पित करने हैं। अब आप भगवान श्री गणेश को प्रणाम करें। फिर इसके बाद नव दुर्गा माँ को प्रणाम करें। फिर अपने दाहिने हाथ में थोड़े से चावल लें और माता रानी के पहले स्वरूप यानी कि माँ शैलपुत्री का ध्यान करते हुए इस मंत्र का जाप करते हुए माँ शैलपुत्री को चावल अर्पित करें।
मंत्र है इदम अक्षतम ओम देवी शैलपुत्रे नमः। इदम अक्षतम ओम देवी शैलपुत्रे नमः। इस मंत्र का जाप करते हुए आपको एक बार माँ शैलपुत्री को चावल अर्पित करने हैं। अब आप फिर से अपने हाथ में चावल लें और माँ भगवती के दूसरे स्वरूप माँ ब्रह्मचारिणी का ध्यान करते हुए माँ ब्रह्मचारिणी को चावल अर्पित करें। माँ ब्रह्मचारिणी को चावल अर्पित करते समय इस मंत्र का जाप करें। मंत्र है इदम अक्षतम ओम देवी ब्रह्मचारिणे नमः। इदम अक्षतम ओम देवी ब्रह्मचारिणे नमः। अब आप फिर से हाथ में चावल लेकर माँ भगवती के तीसरे स्वरूप माँ चंद्रघंटा का ध्यान करते हुए माँ चंद्रघंटा को चावल अर्पित करें। मंत्र है इदम अक्षतम ओम देवी चंद्रघंटाय नमः। इदम अक्षतम ओम देवी चंद्रघंटाय नमः। अब फिर से हाथ में चावल लेकर माँ कुष्मांडा का ध्यान करते हुए माँ कुष्मांडा को चावल अर्पित करें। मंत्र है इदम अक्षतम ओम देवी कुष्मांडाय नमः। इदम अक्षतम ओम देवी कुष्मांडाय नमः। अब फिर से चावल हाथ में लेकर माँ भगवती के पांचवें स्वरूप माँ स्कंद माता का ध्यान करते हुए माँ स्कंद माता को चावल अर्पित करें। मंत्र है इदम अक्षतम ओम देवी स्कंद माताय नमः। इदम अक्षतम ओम देवी स्कंद माताय नमः। अब फिर से हाथ में चावल लेकर माँ भगवती के छठे स्वरूप माँ कात्यायनी का ध्यान करते हुए माँ कात्यायनी को चावल अर्पित करें। मंत्र है इदम अक्षतम ओम देवी कात्यायने नमः। इदम अक्षतम ओम देवी कात्यायने नमः। अब आप फिर से हाथ में चावल लेकर माँ भगवती के सातवें स्वरूप माँ कालरात्रि का ध्यान करते हुए माँ कालरात्रि को चावल अर्पित करें। मंत्र है इदम अक्षतम ओम कालरात्रे नमः। इदम अक्षतम ओम कालरात्रे नमः। अब फिर से हाथ में चावल लेकर माँ भगवती के आठवें स्वरूप माँ महागौरी का ध्यान करते हुए माँ महागौरी को चावल अर्पित करें। मंत्र है इदम अक्षतम ओम महागौर्य नमः। मंत्र है इदम अक्षतम ओम महागौर्य नमः। अब फिर से हाथ में चावल लेकर माँ भगवती के नवे स्वरूप माँ सिद्धिदात्री का ध्यान करते हुए माँ सिद्धिदात्री को चावल अर्पित करें। मंत्र है इदम अक्षतम ओम सिद्धिदात्रे नमः। इदम अक्षतम ओम सिद्धिदात्रे नमः। इस तरह आपको नवदुर्गा माँ का ध्यान करते हुए उनके मंत्र का जाप करते हुए नवदुर्गा माँ को चावल अर्पित करने हैं। अब आप इस मंत्र का 21 बार जाप करें।
मंत्र है, सर्व मंगल मांगल्ये शिवे सर्वार्थ साधिके शरण्ये त्र्यंबके गौरी नारायणी नमोस्तुते। इस मंत्र का 21 बार जाप करने के बाद माता रानी से अपने सभी कष्टों को दूर करने की प्रार्थना करें। अब माता रानी की आरती करें। आरती के पश्चात आप अपने भी माथे पर हल्दी कुमकुम से तिलक करें। इससे माता रानी की कृपा प्राप्त होती है और आपने माता रानी को जो भोग लगाया है उसे प्रसाद के रूप में अपने परिवार सहित ग्रहण करें। आप चावलों को माता रानी के सामने इसी तरह रखा रहने दें और अगले दिन सुबह उठकर स्नान करने के बाद इन चावलों को उठाकर आप पक्षियों को डाल दें। नवरात्र में इस उपाय को करने से माता रानी की कृपा से धन संबंधी सभी समस्याएं दूर हो जाती हैं। दुर्भाग्य सौभाग्य में बदल जाता है और सब कुछ मंगल ही मंगल होता है। माता रानी की कृपा से बिगड़े काम भी बनने लगते हैं। दोस्तों, अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो कमेंट बॉक्स में जाकर जय माता दी अवश्य लिखें। हमारी वीडियो को लाइक करें, हमारी वीडियो को अपने फ्रेंड्स और रिश्तेदारों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें जिससे वह भी इसका लाभ उठा सकें। हमारी और भी वीडियोस के लिए हमारे चैनल को Subscribe करना ना भूलें। जय माता दी। Thanks for watching. Radhe Radhe.